सभी भाइयों को नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम। सुरेंद्र सनसनीवाल कैमरे के सामने से एक वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आ रहे हैं और ये वीडियो लेके आ रहे हैं, जो भाई वीडियो देखते हैं काफ़ी सारे कमेंट्स हमें आते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बताइए हमें, ट्रांसपोर्टेशन का क्या खर्चा पड़ेगा, कहाँ का कितना पड़ेगा। तो छोटी-छोटी बातें हैं, कुछ मेन मेन शहर जहाँ पशुधन जाता है उनकी बता दूंगा मैं, और कुछ मेन मेन छोटी मोटी जो नज़दीक के हैं 400-500 किलोमीटर के एरिया में उनकी मैं बता दूंगा कि क्या कुछ किराया लगता है। तो बात करें सबसे पहले एक एक दो दो भैंस लेने वाले ज़्यादा भाई हैं, तो एक एक दो दो भैंस जो भाई लेते हैं वो लगभग वो भैंसें जाती हैं पिकअप में, जो महिंद्रा पिकअप होती है या कोई उसके लेवल की और छोटी गाड़ी होती है। मोस्टली जो हमारी भैंसें हैं वो ये जो टाटा एस वगैरह जो आता है ये छोटा हो जाता है, उसमें हम नहीं भेजते हैं, तो पिकअप में ही गाड़ी जाती हैं, तो पिकअप में ही भैंसें जाती हैं। तो बात करें पिकअप के किराए की, तो फ़िलहाल की जो रेट की बात करें लगभग पंद्रह रुपये किलोमीटर का खर्चा लेते हैं पिकअप वाले अप डाउन दोनों साइड का। जैसे किसी को 400 किलोमीटर भैंस मंगवानी है तो 400 प्लस 400 800, 800 गुणा में 15, तो इस तरीके से किलोमीटर के पंद्रह रुपये अप डाउन के लेते हैं। उसमें पंद्रह रुपये कोई भाई ये भी बोल सकता है कि थोड़े बहुत ज़्यादा भी हो गए, लेकिन उसमें जो पुलिस का खर्चा होता है, टोल टैक्स का खर्चा होता है, ये सारा खर्चा पिकअप वाला खुद पे करता है। ऐसा नहीं है कि वो आपको बोल देगा कि रास्ते में पुलिस वाले ने इतने ले लिए उतने ले लिए। तो लगभग पंद्रह रुपये किलोमीटर का खर्चा पिकअप का है और लगभग बीस रुपये के आसपास जो टाटा 407 है, तीन भैंसों की जो गाड़ी है टाटा 407, उसका भी लगभग यही खर्चा है। अभी बात करें जो बड़े रूट पे जो भैंसें जाती हैं, लगभग दस दस भैंसें जो मंगवाते हैं, उसके थोड़े से मैंने आइडिया ले रखा है कि किस रेट में भैंसें उधर जाती हैं। तो जैसे कोल्हापुर हो गया, कोल्हापुर के बहुत सारे भाई जाते हैं लेते हैं, तो पिचासी हज़ार रुपये में दस भैंसों की गाड़ी कोल्हापुर में जाती है। पूना में सत्तर हज़ार में जाती है, बॉम्बे में सत्तर हज़ार में जाती है, हैदराबाद में बयासी हज़ार रुपये में अभी फ़िलहाल फ़िलहाल जब नब्बे रुपये लीटर, नब्बे इक्यानवे रुपये लीटर पेट्रोल चल रहा है तो उसके रेट मैं आपको बता रहा हूँ। तो हैदराबाद में लगभग बयासी हज़ार रुपये, बनारस दस भैंसों की गाड़ी सत्तर हज़ार रुपये में जाएगी। बेंगलोर की बात करें काफ़ी लंबा हो जाता है अपने हरियाणा से, वहाँ पे एक लाख तीस हज़ार रुपये में जाएगी। विजयवाड़ा भी काफ़ी दूर हो जाता है, जैसे हैदराबाद से काफ़ी आगे पड़ जाता है, तो वहाँ एक लाख दस हज़ार रुपये में गाड़ी जाएगी। जबलपुर की बात करें तो पैंसठ हज़ार रुपये में, इंदौर पचास हज़ार रुपये में, नागपुर में भी सत्तर हज़ार रुपये में, और कई भाई तमिलनाडु से हैं, चेन्नई वगैरह से हैं, तो लगभग डेढ़ लाख से ऊपर चली जाती है तमिलनाडु तक का ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा। कलकत्ता तक आजकल हमारी गाय की तो काफ़ी डिमांड आती है कलकत्ता से, लेकिन गाय तो कोई बेचता ही नहीं कलकत्ता में। वैसे भी बहुत कम जाने लगी हैं, काफ़ी साल पहले वैसे भी काफ़ी सारी भैंसें कलकत्ता बॉम्बे बोला करते थे तो कलकत्ता जाती थी, आजकल भैंसें भी बहुत कम जा रही हैं कलकत्ता में। तो ये लगभग मैंने आपको आइडिया दे दिया जो भाई वीडियो देख रहे हैं, दस भैंसों का किराया है ये। अगर कोई भाई दो दो तीन तीन भैंसें लेता है तो वो दस का लोड लेके, और उससे खर्चा कम पड़ जाएगा। अगर कोई भाई बोले एक एक दो दो भैंसे उनको बॉम्बे में चाहिए, पूना में चाहिए, हैदराबाद में चाहिए, तो वो मुश्किल है, या फिर वो गाड़ी के साथ एडजस्ट हो सकती हैं। कोई गाड़ी नौ भैंसों की जा रही है, उसमें दसवीं भैंस आप मंगवा रहे हो तो वो सेट हो जाएगी। ऐसा भी हो सकता है, बहुत सारे Dairy Farm वाले करते भी हैं भाई, गाय का जो काम करते हैं वो मोस्टली एक एक दो दो गाय लेने वाले हैं, उनका दस गायों का लोड पूरा करके फिर भेजते हैं। तो ये लगभग है। वैसे अपने इधर की बात करें, राजस्थान की, punjab की, यूपी की, उत्तराखंड की, और ये लगभग पंद्रह रुपये किलोमीटर में पिकअप चली जाती है। पिकअप में दो भैंसें चली जाती हैं, तीन चार कटड़ियाँ आराम से चली जाती हैं, एक भैंस तो चली ही जाएगी। तो इस तरीके से किराया लगता है। जो भी भाई वीडियो देख रहे थे, जिनका ट्रांसपोर्टेशन के क्वेश्चन आ रहे थे, वो ये वीडियो देखेंगे तो मेरे ख्याल से उनकी जो ट्रांसपोर्टेशन की जो बात होती थी, वो जो क्वेश्चन होते थे, उनका आंसर मिल गया होगा। आप इस तरीके से अपनी भैंसों का एडजस्टमेंट देख सकते हैं, कितनी भैंसें आएंगी, क्या रेट लगेगा। तो जो भी भाई वीडियो में लास्ट तक बने रहे, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।